अब मैं आपको गाओं की चार पंक्तियां और सुनाता हूं, उसके बाद मैं अपने क्रम पर अपना इस्थान लोगा। जो पंटियां में विसेश आपके गाओं के लिए ही मैंने लेखी हैं कि कभी मन्जिल नहीं मिलती कभी मन्जिल नहीं मिलती कभी रस्ता नहीं मिलती कभी मनजिल नहीं मिलती कभी रस्ता नहीं मिलता यह यारो दोर महगाई का कुछ सस्ता नहीं मिलता वे यूपि टॉप करते ही जिले में फश्ट आते ही वे यूपी टॉप करते ही जिले में फ़स्ट आते ही जो बच्चे मुपूलिसों के हैं जिन्हें बसता नहीं मिलता जो बच्चे मुपूलिसों के हैं जिन्हें बसता नहीं तो सुबह में क्या दो पहरी में करेंगे काम बाबु जी सुबह में क्या दो पहरी में करेंगे काम बाबु जी बहुत हारे ठकेहें पर ने आराम बाबु जी बढ़ी महनत से पाला था जिनोंने चार बेटों को बड़ी महनत से पाला था जिनोंने चार बेटों को उन्ही के काम से होते हैं अब बद नाम बाबू जी उन्ही के काम से होते हैं अब बद नाम बाबू जी उन्ही के काम से होते हैं अब बद नाम और दादा ये चार पंक्तियां और सुनना कि हराम ना संहवा पानी वो मिट्टी याद आती है जो भुजर्ग लोग बैटे गोई जो आप दादा के उमर के लोग है उन्हें इस बात के अंतिल पंक्ति में मैंने एक प्रती उठाया आपको अच्छा लगेगा कि हराम ना संहवा पानी वो मिट्टी याद आती है जो बाबुजी की आती थी वो चिट्टी याद आती है जो बाबुजी की आती थी वो चिट्टी याद आती है वो लगा आँखों मे मा का जल मेरी कहती चलो पढ़ने लगा आखों में मा का जल मेरी कहती चलो पढ़ने मुझे खड़िया कलम चोटी सिपटी याद आती है मुझे खड़िया कलम चोटी सिपटी याद और अंति मुक्त आपके गाउं में भी अगर ऐसा होता होगा कि जहां इमान बिकता हो तराजू तो होड़ आते हैं यहां मुपुलिस के जीवन में ही ऐसे मोड़ आते हैं यहां मुपुलिस के जीवन में ही ऐसे मोड़ आते हैं शहर में आप के कोई नहीं रस्ता बताता है कि शहर में आपके कोई नहीं रस्ता बताता है हमारे घाऊँ में अभी घरों तक छोड़ आते हैं Хणारे घाऊँ में अभी घरों तक छोड़ ferm